हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी। स्टोरी बहुत ही मज़ेदार है, अंत तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आप इस स्टोरी से बहुत से नए नए वर्ड सीखेंगे, उनके मीनिंग जानेंगे, किस तरीके से इंग्लिश से हिंदी में हम ट्रांसलेट करके पढ़ते हैं यह भी सीखेंगे। तो आप जो भी वर्ड्स इस स्टोरी में सीखेंगे उन्हें हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। तो स्टोरी का टॉपिक है द बोस्टफुल ट्रैवलर। बोस्टफुल का मीनिंग होता है डींग मारने वाला, घमंडी। ट्रैवलर मीन्स यात्री। तो टॉपिक है घमंडी यात्री। A globetrotter lived in a village and spent most of his time boasting about the many heroic things he had done in the different places that he had visited. A globetrotter means होता है विश्व यात्री। इट मीन्स जो विश्व में घूमने वाला हो, जिसने विश्व का चक्कर लगाया हो। लिव्ड रहता था, इन में, ए एक विलेज गांव में। एक विश्व यात्री गांव में रहता था। एंड और, spend most of his time, spend बिताया, मोस्ट ऑफ हिज टाइम अपना अधिकतर समय, बोस्टिंग डींग मारने में, अबाउट बारे में, द मैनी बहुत से, हेरोइक थिंग्स बहुत सी बहादुरी वाली बातों की डींग मारने में। उसने अपना अधिकतर समय बहुत सी बहादुरी वाली बातों की डींग मारने में बिताया। ही हैड डन, ही वह हैड डन कर चुका था, इन द डिफरेंट प्लेसेस अलग अलग स्थानों पर, जो कि वह अलग अलग जगहों पर कर चुका था। दैट ही हैड विजिटेड, दैट जो कि ही हैड विजिटेड मीन्स घूमना, भ्रमण करना, जिन पर वह घूम चुका था, जहां पर वह भ्रमण कर चुका था। एक ग्लोब ट्रोटर, एक विश्व यात्री जो कि एक गांव में रहता था, जिसने अपना अधिकतर समय बहादुरी वाली बातों की डींग मारने में बिताया था, जो कि उसने अलग अलग स्थानों पर की थी जहां पर वह घूम चुका था। द विलेजर्स लिसन्ड, विलेजर्स गांव वाले, लिसन्ड सुना, गांव वालों ने उसकी इन बातों को सुना, बट हार्डली बिलीव्ड, हार्डली मुश्किल से ही, बिलीव्ड विश्वास करते थे, ऑल दैट वह सब, ही सेड, लेकिन गांव वाले मुश्किल से ही उस सब पर विश्वास करते थे जो उसने कहा था। वन डे एक दिन, ही क्लेम्ड, ही उसने, क्लेम्ड दावा किया, that when he was in a place called Rhodes, one day एक दिन उसने दावा किया कि व्हेन जब, ही वह, वॉज था, इन मीन्स में, ए मीन्स एक, प्लेस मीन्स स्थान, कॉल्ड जिसे जाना जाता है, बुलाया जाता है, रॉड्स, रॉड्स जो है स्थान का नाम है। एक दिन उसने दावा किया कि एक स्थान जिसे रॉड्स कहा जाता है, जब वह उस स्थान पर था, he had taken a giant leap that no man could ever take. He had taken, उसने टेकन ली थी, यानी कि टेकन यहाँ पर टेक की पास्ट फॉर्म है, टेकन ली थी अ जायंट लीप, लीप कहते हैं छलांग को, अ जायंट विशाल, इट मीन्स बहुत ऊंची, बहुत बड़ी, विशाल छलांग, दैट जो कि नो मैन कोई भी व्यक्ति कुड एवर टेक नहीं कर सका था। उसने दावा किया था कि जब वह रॉड्स नामक स्थान पर था उसने एक ऊंची छलांग लगाई थी जिसे अभी तक किसी भी व्यक्ति ने नहीं किया था। One of his listeners said, one of his अपने एक लिसनर्स, उसके एक सुनने वाले ने, इट मीन्स गांव वाले ने, सेड कहा, that sounds great, that sounds great, तो इसका मीनिंग क्या है कि यह तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी बात है। फ्रेंड दोस्त, let's suppose this is Rhodes. अब वो उसका लिसनर कहता है लेट्स आओ सपोज कि मान लो कि आइए इसे मान लेते हैं दिस इज रॉड्स, कि ये जो है रॉड्स नामक स्थान है। नाउ लीप, अब लीप छलांग लगाओ। उसके उस लिसनर ने कहा जो सुन रहे थे कि मान लेते हैं कि ये रॉड्स नामक स्थान है, आओ अब आप लीप करो यानी कि छलांग लगाओ, एंड प्रूव दैट, एंड और प्रूव सिद्ध करो दैट की you can actually accomplish the feat, that की यू कैन, यू तुम कैन सकते हो एक्चुअली वास्तव में अकम्प्लिश पूरा द फीट इस कार्य को। इट मीन्स ये जो आप बात बता रहे हो कि आपने बहुत ऊंची छलांग लगाई थी, करतब दिखाया था, कि अब जो है आपको सिद्ध करना है, सिद्ध करो कि तुम वास्तव में इस करतब को पूरा कर सकते हो। We are all watching, we are हम हैं, ऑल सभी, वॉचिंग देख रहे, कि हम सभी देख रहे हैं। The globe trotter was left shamefaced, the globe trotter विश्व यात्री वॉज था, लेफ्ट शेमफेस्ड लज्जित होना। इट मीन्स जो विश्व यात्री था बहुत ही शर्मिंदा हुआ, लज्जित हुआ। The best way to cure a boaster is to put his words to test. Best way सबसे अच्छा रास्ता, सबसे अच्छा तरीका, टू क्यूर, टू क्यूर का मीनिंग है सुधारना, ठीक करना। अ बूस्टर एक घमंडी को, एक डींग मारने वाले को, is to put his words to test, उसके द्वारा कहे गए शब्दों की परीक्षा लेना। कि एक घमंडी को सही करने का सबसे अच्छा तरीका है कि उसके शब्दों की परीक्षा ली जाए।
इस स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है, क्या मॉरल मिलता है? Moral is boasting begins where wisdom ends. कि जो डींग मारना होता है, घमंड होता है, वो कहाँ शुरू होता है? जहाँ पर हमारी बुद्धिमत्ता समाप्त होती है। हमारी बुद्धिमानी का जहाँ एंड होता है, जहाँ पर उसका समापन होता है, वहाँ पर घमंड शुरू होता है। आई होप कि आपको ये स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी। आपने नए नए वर्ड सीखे होंगे। आपने जो भी नए वर्ड सीखे हैं उनके बारे में आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कहानी कैसी लगी, आपने कौन-कौन से नए वर्ड सीखे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई ऐसी ही मज़ेदार कहानी के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.